आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which is the vector for malaria? Malaria एक ऐसा डिजीज़ है जो कि मॉस्क्यूटो से होता है और इनके अंदर जो पैरासाइट फॉर्म होता है या फिर ट्रैवल करता है उसका नाम होता है प्लास्मोडियम। तो चलिए देखते हैं कौन सा ऐसा वेक्टर है मॉस्क्यूटो का जहाँ पे ये malaria वाले प्लास्मोडियम पाए जाते हैं। तो पहला है मेल क्यूलेक्स, नेक्स्ट है फीमेल क्यूलेक्स। तो क्यूलेक्स वाले मॉस्क्यूटोज जो हैं और स्पेशली फीमेल क्यूलेक्स, वो क्या करते हैं, वो करते हैं हमारे एनसेफेलाइटिस को पैदा, यानी ये डिजीज जो एनसेफेलाइटिस होता है वो ये लोग क्या करते हैं, कैरी करते हैं और ये ट्रांसफर करते हैं ह्यूमंस में। नेक्स्ट है हमारा फीमेल एनोफिलिस। तो ये वो मॉस्क्यूटो है जो कि क्या करता है, जो कैरी करता है malaria वाले प्रोटोजोआन्स को, यानी प्लास्मोडियम को। ये सिर्फ फीमेल एनोफिलिस इसीलिए करता है क्योंकि मॉस्क्यूटोज में एक प्रोटीन सिक्रीट होता है और ये प्रोटीन जो है स्पेशल प्रोटीन, ये सिर्फ फीमेल में ही पाया जाता है, इसीलिए ये जो प्लास्मोडियम वाले प्रोटोजोआन्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ फीमेल बॉडी में ही जाते हैं। और ये जो प्रोटीन रहता है स्पेशल वाला प्रोटीन, ये मेल में जो है एब्सेंट रहता है और इसी वजह से मेल जो मॉस्क्यूटोज होता है उनमें malaria का वायरस, सॉरी malaria का प्रोटोजोआ ट्रैवल नहीं करता है। इसी वजह से हमारा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। लास्ट है एडीज। तो एडीज जो है ये डेंगू का मॉस्क्यूटो है या फिर डेंगू के वेक्टर्स हैं और ये डेंगू लेके ट्रैवल करते हैं और फैलाते हैं। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फीमेल एनोफिलिस malaria के लिए, तो हम लोग इसको टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।